हेलो welcome, मैं हूं अरुण कुमार यादव और आज इस वीडियो में हम देखेंगे क्लास आठ की प्रश्नावली ग्यारह दशमलव चार के प्रश्न सात का सॉल्यूशन। तो पहले इस प्रश्न को समझ लेते हैं। देखो जो ये प्रश्न सात है इसमें हमसे बोला गया है यदि किसी घन के प्रत्येक किनारे को दुगना कर दिया जाए तो इसके पृष्ठीय क्षेत्रफल में कितने गुना वृद्धि होगी, और फिर पूछा गया है इसके आयतन में कितने गुना वृद्धि होगी। तो कहने का मतलब क्या है कि समझो कि आपके पास एक घन है, ठीक है, और जो घन है इसका किनारा मतलब जो इसकी भुजा है इसको हम दुगना कर दे रहे हैं, ठीक है। तो शुरुआत में मान लो इसकी जो भुजा थी या किनारा था वो ए था, और फिर आपने क्या किया, आपने इसकी भुजा को दुगना कर दिया, मतलब अब एक बड़ा घन बन गया आपके पास, ठीक है। तो हमें बताना है कि इसके पृष्ठीय क्षेत्रफल में कितने गुना की वृद्धि हुई होगी और इसके आयतन में कितनी वृद्धि होगी, ठीक है। शुरुआत में ए था, अब कितना हो गया, टू ए हो गया। कहने का मतलब क्या है, देखो कि हम यहाँ पे कह सकते हैं माना माना घन का किनारा जो है, ठीक है, माना किनारा शुरुआत में कितना था, ए था, ठीक है, और बाद में कितना हो गया है, दो ए हो गया, ठीक। तो ये समझाने के लिए था, इसको ऐसे बनाना नहीं है, ठीक। तो शुरुआत में ए था और अब बाद में कितना हो गया है, ठीक है, नया किनारा जो है, नया किनारा, नया किनारा ये हो गया है दो ए के बराबर, ठीक है। तो अगर किनारा ए से दो ए हो जाए यानी दुगना कर दिया जाए तो उसके पृष्ठीय क्षेत्रफल में क्या अंतर आएगा और उसके आयतन में क्या अंतर आएगा, ये हमें बताना है। तो पहले हम पहला पार्ट करते हैं। पहला पार्ट मतलब इसके पृष्ठीय क्षेत्रफल में कितना अंतर आएगा, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर लिखा जो घन है इसका पृष्ठीय क्षेत्रफल, ठीक है, इसका पृष्ठीय क्षेत्रफल कितना हो जाएगा घन का, छह ए का वर्ग, ठीक है, छह गुणा में जो किनारा है इसका वर्ग, ठीक है, सीधा सीधा ये फॉर्मूला होता है। ये कब है, ये तब है जब किनारा कितना था, ए था, ठीक है। अब यहाँ देखो, यहाँ पर पृष्ठीय क्षेत्रफल नया वाला, ठीक है, पृष्ठीय क्षेत्रफल, अब दोनों में कंफ्यूजन होगी तो इसके लिए इसको बोल देते हैं पृष्ठीय क्षेत्रफल एक और इसको बोल देते हैं पृष्ठीय क्षेत्रफल दो, ठीक है। अब ये मत समझना मैंने इसको दुगना किया है, ये मैंने एक नाम दिया है कि भाई पहले वाला पृष्ठीय क्षेत्रफल ये था जब बढ़ाया नहीं था, और दूसरे वाला पृष्ठीय क्षेत्रफल ये है जब इसकी भुजा को दुगना कर दिया, बढ़ा दिया, ठीक है। आप ऐसे समझो जैसे मूवीज का नाम होता है वन टू, जैसे बाहुबली वन बाहुबली टू, वैसे ये पृष्ठीय क्षेत्रफल वन है, ये पृष्ठीय क्षेत्रफल टू है, ठीक है। टू का मतलब डबल नहीं किया, डबल किनारे को किया, ठीक। तो पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होगा, छह गुणा में जो किनारा है, किनारा कितना है इसका, दो ए, ठीक है, इसका वर्ग। देखो यहाँ पे किनारा ए था तो ए का वर्ग किया, यहाँ पे किनारा दो ए है तो दो ए का वर्ग कर दिया, तो कितना हो जाएगा छः, दो का वर्ग कितना होता है चार, और साथ में क्या होगा ए का वर्ग, तो छः गुणा चार कितना आ गया चौबीस ए का वर्ग, ठीक।
अब देखो, अब हमें बताना था कि जो ये नया वाला निकला है, ठीक है, इसका पृष्ठीय क्षेत्रफल ये इसके कितने गुना बढ़ गया है। तो हम यहाँ पे कैसे निकाल सकते हैं, हम यहाँ पे लिखेंगे पृष्ठीय क्षेत्रफल जो नया वाला है यानी कि टू, उसमें हम देखेंगे कि जो पृष्ठीय क्षेत्रफल वन था उससे भाग देने पे कितने गुना आता है, ये जितना बार इसका पहाड़ जाएगा उतने गुना आएगा। आप डायरेक्ट भी देख सकते हो, छः का चार गुना चौबीस होता है, ठीक है ना, चार गुना। तो यहाँ पे चौबीस ए स्क्वायर ऊपर लिखेंगे, शुरुआत में कितना था छः ए स्क्वायर, ये कट गया, छः एकम छः, छः चौक चौबीस, मतलब कट के चार आ गया, ठीक है ना, काटोगे तो कितना आएगा चार। तो यहाँ पे हम बोलेंगे भाई चार गुना जो नया वाला है, यानी कि जो नया वाला है वो पहले वाले का चार गुना हो गया, ठीक है। तो ये तो था पृष्ठीय क्षेत्रफल में क्या अंतर आएगा। अब आगे बात करते हैं कि आयतन में क्या बदलाव होगा, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर लिखा, ठीक है, मैंने यहाँ पर लिखा आयतन वन, ठीक है, आयतन वन यानी पहला आयतन, मतलब पहले का मतलब जो यहाँ पे आयतन है, और यहाँ पर जो आयतन निकालेंगे उसका एक नाम दे दिया ताकि पहचान बनी रहे कि भाई आयतन टू है, ठीक है। तो यहाँ पर आयतन का फॉर्मूला आप जानते हैं, जो किनारा है उसका घन, किनारा है ए तो ए का घन हो जाएगा, यहाँ पे किनारा है दो ए तो दो ए का घन हो जाएगा, दो का घन आप जानते हैं आठ होता है और ए का घन, ठीक है, दो का घन मतलब दो गुणा दो गुणा दो कितना आता है आठ। तो अब जरा भाग करके देखो कितने गुना हुआ है, तो यहाँ पे हम लिखेंगे भाई जो नया वाला आयतन है यानी कि आयतन टू, और जो पुराना वाला आयतन था यानी कि आयतन वन, ठीक है, नया वाला कितना है आठ ए का घन, पुराना वाला कितना था सिर्फ ए का घन, तो इससे ए कट गया, कितना बचा आठ। तो कहने का मतलब यहाँ पे क्या हो जाएगा आठ गुना, ठीक, तो मतलब जो आयतन है वो आठ गुना हो जाएगा। इससे पहले जो हमने देखा था कि जो क्षेत्रफल था वो चार गुना हो गया था।